हेलो एवरिवन वेलकम टू माई चैनल गाईज कैसे हो आप सब आप सब अच्छे होंगे कुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहोंगे तो आज जी हूम रिडिंग करेंगे गाईज वो आपके परसन की करेंट फीलिंग को लेकर है इस वक्त आपके परसन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं चलिए देख लेते हैं और साइंस के लिए रिडिंग है गाईज मेरिट अन्मेरिट कोई भी देख सकते हैं मेल फीमेल कोई भी देख सकते हैं टाइमलेस रिडिंग होने वाली है जनर्टल और कलेक्टिव रिडिंग है जितनी रेजोनेट करें उतनी रखिएगा तो चली अपने परसन पर फोकस कीजी तो यहां पर हो सकता है गाईस के लंबे समय से आपके परसन ने आपको खुद से दूर कर दिया call behavior है और वही है कि किसी तरह से आप से कोई बातचीत नहीं कोई हाल आपका जानना नहीं है और अगर आप कोशिश कर भी रहे हैं तो आपको ignore किया जा रहा है ऐसा हो सकता है और हो सकता है इन्होंने आपका number block कर दिया आपका number delete कर दिया और वही है कि आप call message कर भी रहे हैं तो कोई जवाब नहीं देना है, ignore करना है यह सब इनका लंबे समय से हो सकता है आपके साथ चल रहा है और यहाँ पर ऐसा है कि इनकी वज़े से वही है guys कि आप काफी साथ confused भी है क्या चल रहा है इस इंसान का आगे कुछ और यहाँ पर हो सकता है कि फिर यहाँ इनकी फैमली की वज़े से भी यह relationship ऐसा है कि खराब हो गया आप दोनों का या फिर वही है कि यह किसी और के साथ married है इसकी वज़े से ऐसा है तो यहाँ पर कोई नों के मामला तो है जिसकी वज़े से क्या हुआ इस इंसान ने आप से दूरी बना ली अब देखें यहाँ पर ऐसा है गाईस कि आप दोनों ही एक दूसरे के साथ emotionally बहुत सदा अटेज़ भी है और यहाँ पर आपके person आपकी तरफ देख रहे हैं उनको यही समझ में आता है कि आप ही है जो इनसान है जो उनको संभाल सकता है उनकी लाइफ की जो भी परिशानिया है उसको दूर करके इनको बहतर जिन्दीगी दे सकता है आपके साथ इनोंने जो समय बिताया गाईस वो काफि सदा अचछा रहा है और आपके साथ यह से हैं मस्ती किया इन्होंने और अपने हर सुख दुख आपके साथ बाटा और यह ऐसा था कि आपके सामने real person रहे हैं इस इंसान को पता है गाइस कि आपके साथ इनोंने खुल कर अपनी जिन्दकी को जिया है और ऐसा था कि आपके सामने ये बच्पना भी दिखाते थे बच्चों वाली हरकत इनकी रहती थी कभी आप बुरा नहीं माने कभी इनकी बातों का बुरा नहीं माने या इनकी हरकतों स आपका बस यही था कि इस इंसान के साथ रिष्टा आगे लेकर जाना है, इनको ऐसा है कि अपनी लाइफ से जाने देना नहीं है, चाहिए हजार गलतियां कर ले, आप इनको माफ करने को तयार रहते थे, और इन सब समय को अभी याद कर रहे हैं, इनको पता है कि ये आपके सा करनी है, सब इनको पर डिपेंड है, तो सब का ध्यान रखना है, सब के लिए कुछ नगुछ करना है, तो अभी ये तो ये बचपना बचपना नहीं दिखा सकते, और ये सब अभी जहनचट में नहीं पड़ सकते, क्योंकि जो रिष्टा खराब हो गया, उसको ठीक करने के अभी इनके पास टाइम नहीं है, अभी ये जिम्मेदानियों को पूरा करने में लगे हैं, ऐसा अभी इनके दिमाग चल रहा है, इस वज़े से क्या है, आपकी तरह बड़ भी नहीं रहे हैं, और यहां पर ऐसा है गाइस की, हो सकता है, इस इंसान ने आपसे बहुत सदा म मदद की है, और कहीं न कहीं ऐसा है कि जुड़े हुए तो आप इन से थे ही, एमोशनल तो आप इनके लिए हमेशा से रहे हैं, तो इनके सुख दुख में ज्यादा साथ दिया है, आपने इनका ऐसा भी हो सकता है, और जब आपको आप दुख ही में है, आपको इनकी जरूर पत्ति आप इसको पूरा करतें, कैसे भी कर कि आपको यही रहता था कि इनसान खुश रहे, इसको किसी चीज की कमी नहीं हो या किसी तरह से परिशान न रहे, यही आपकी सोच रहती थी, तो इस इनसान ने आपसे बहुत कुछ लिया गाइस, और बदले में आपको कुछ न नहीं कि आपके लिए, और आपने इनके लिए सब कुछ किया, कभी कभार कुछ कर भी दिया, तो ऐसा भी होता था कि हैसान बताते थे, यही आपको गिनवाने लगते कि आपके लिए इन्हों नहीं यह कर दिया, वो कर दिया, आपकी मदद नहीं कि थी, क्या तो इसलिए आपका सांती छोड़ दिये, इनको अपनी जिम्मेदारियां यादाने लगी, फिर इनको यह लगा कि नहीं है, सब जमेले में नहीं पर सकते, इन पर बहुत सारी जिम्मेदारियां है, उनको इनको पूरा करना है, ति यह ऐसा रहा है, तो वही आपको लगता है, कि आज इतना कुछ करने के बाद वो इंसान आपका नहीं हुआ तो फिर अब आप किसे उम्मीद करेंगे तो ऐसा नहीं है गाइस कि हमेशा ही आपके लिए बुरे रहे इन्होंने भी कही न कहीं आपकी मदद तो की तभी आप इनको पसंद करते थे तभी आप इसा था कि आप इनको छोड़ना नहीं चाहते थे कभी न कभी तो आपको प्यार दिया आपका साथ दिया ही होगा लेकिन उतना इन्होंने नहीं किया जितना इनके लिए आपने किया है यहाँ पर problem यह है guys की प्यार तो ही आपसे करते हैं लेकिन यहाँ पर क्या हुआ है हमेशा से ही आपने इनको जादत दिया है जिसकी वज़़ज से इस इंसान के भाव भी बड़े हैं यहाँ जो ego है उसकी वज़़ज से क्या है इस इंसान को आपके सामने जुखना भी नहीं है, अपनी गलती नजर नहीं आती, इनको मालूम है ये कैसा समय आपके साथ बिता हैं, आपके साथ इनकी लाइफ अच्छी रही है, आगे भी अच्छी हो सकती है, ये सब जानते हैं, लेकिन क्या है एक येका अहंकार भी रहता है इनसान का, जिसकी वज़े से वो अपने आपको बदल नहीं पाता, या अच्छे रिष्टे को तोड़ देता है, तो ये अभी इनका यही चल रहा है, फिर अभी ये इस चीज़ को देखना नहीं चाहते कि इनके रवईये से आप कितने ज़दा परशान हो रहे होंगे, हर्ट हो रहे हो कि इनको अच्छी तरह से पता भी है कि आप इनके बिना नहीं रह सकते, फिर भी इनसान आज आपको तकलीफ दे रहा है, और इस इनसान को पता है कि आप इनके अलावा किसी के बारे में सोचते ही नहीं, और आज भी आप इनका इंतजार कर रहे हैं, ये भी अच्छी तरह स आपसे अलगोकर यह किसी इंसान की तरफ बढ़े हैं, वहाँ पर इनका भी सब कुछ अच्छा चल रहा है, उस इंसान के साथ एंजॉय कर रहे हैं, यह नहीं चाहते हैं कि किसी तरफ से आप के साथ यह जुरें, आपको कहीं न कहीं से पता भी चल भी गया होगा, यह भी इनक बन जाएंगे, ऐसा इनको लगता है, आप उस इंसान के साथ इनका रिष्टा खराब करवाना चाहेंगे, जो अच्छा खासा भी चल रहा है, जहां पर यह इंजॉय कर पा रहे हैं उस इंसान के साथ, और इनको यह लगता है कि आप हो सकता है, कोई नो कोई गड़बड करे इनको उस इंसान से अलग करने के लिए, इसलिए भी आपकी तरफ बढ़ना नहीं चाह रहे हैं अभी, क्योंकि इनको अभी उस इंसान के साथ मजा रहा है, अब ऐसा भी है गाईज कि आपके परसन बहुत सदा सेल्फिश है, और आपको पता भी है कि इनसान सेल्फिश है, आप जानते हुए भी इनके साथ रिष्टे में रहें और यह अभी कि नहीं है, यह शुरुआत सही ऐसे रहे हैं, यह अपना मतलब निकालना जानते हैं, अपना फाईदा जादा देखते हैं, और ऐसा है कि अभी देखिये किसी और की तरफ अट्रेक्ट हुए हैं, क्योंकि इनको चाहिए romance अब ये ऐसा है कि अभी तो आपसे दूर हो चुके हैं उस इनसान के साथ वो नया इनसान है या हो सकता है वो ही इनकी husband wife है जो भी है आपके अलाव कोई इनसान इनकी life में है जो romantic partner अभी इनका पूरा पूरा ध्यान उस इनसान की तरफ है कोई नया इनसान या तो इनकी life में आया या फिर ये जिसके साथ married है उसी की बात है तो उसी इसके साथ अभी इनको सही लग रहा है तो ये क्या कर रहे है अभी यही चाहते है कि अगर आपकी तरफ बढ़े तो आप वहाँ इनका रिष्टा खराब करवाद होगे इससे अच्छा है कि आपसे दूर रहे है और जो इनसान की साथ अभी इनको मजा आ रहा है उसके साथ रहे है वो जादा बहतर है और इनका ऐसा है गाइस कि इनको पता है यह जब भी आपकी तरफ बढ़े है आप तो इनको ऐसा है कि मौका तो दोगे ही छोडने वाले तो हो नहीं क्योंकि आप तो इनके बिना रही नहीं सकते तो यह सब जानकर भी इनसान का ऐसा है अपनी मनमानी ये करते हैं और अभी भी कर रहे हैं इनको यह लगता है कि वहाँ तो ऐसा है कि जब भी जाएंगे जो भी है जैसा भी है आपको फुसला लेंगे मना लेंगे और मामला ऐसा है कि सही हो जाएगा तो अभी जो चल रहा है इसको चलने दो बाद में देखा जाएगा जब तक यह इंसान साथ है तो इसके ही साथ ऐसा है कि जो मिल रहा हो लेते रहू और ऐसा है कि इसी कसा तभी बना रहे और आपकी तरफ जो आने की बात है वो बाद में देखा जाएगा ऐसा ये सोच रहे हैं क्योंकि उनको वही है कि मालूम है कि आप तो वही आएंगे तो इनको भगाने वाले हो नहीं आप तो खुद इनको ऐसा इनका वेट कर रहे हो इसी चीज को ये समझ कर ये ऐसा है कि आपकी तरफ ध्यान देना भी नहीं चाहा रहे है देखिए ऐसा नहीं है कि आपसे प्यार नहीं करते प्यार ये आपसे बहुत ज़्यादा करते हैं अगर इनको कहीं से पता चल गया कि आप इनके हाँ से निकल रहे हो या किसी और की तरफ ध्यान देने लगे किसी और के साथ अपनी लाइफ में आगे बढ़ने का फैसला कर लिया तो ये तुरन भाग के आएंगे आपकी तरफ ऐसा भी इनका हाल है कि ये आप उचोड़ना चाहते ही नहीं लेकिन इनको पता है कि आप कहीं जाने वाले हो नहीं इसलिए इनसान ऐसा है कि निश्चेंत भी है और अभी जहां मजा मिल रहा है बस ये उसी में भी लगे हुए है इनको पता है जब मुँ उठा कराएंगे आप इनको मौका भी दोगे इनकी बात को भी समझ लोगे और इनको माप भी कर दोगे इसलिए ऐसा है कि ये इनसान आपकी तरफ ध्यान नहीं दे रहे है तो यहाँ पर आपको उपने आपको बदलने की जरूरत है जब तक आप इनको चेज करना नहीं छोड़ेंगे इनको ऐसा दिखावा करना बंद नहीं करेंगे कि आप इनका वेट कर रहे हैं ये इनके बीना नहीं रह सकते तब तक इस इनसान का घमन तूटने वाला नहीं है तो यहाँ पर अभी तो इनकी एनरजी ऐसी है गाइस तो आप देखें यहाँ पर सब ठीक भी हो सकता है लेकिन इसमें वही है कि आपको खुद को बदलने की जरूरत है जब तक आप इनको ये ऐसास दिलाते रहेंगे कि आप इनका वेट कर रहे हैं आप किसी और के नहीं हो सकते तब तक ये इनसान ऐसा है कि आपके पीछे भागने वाला तो है नहीं जहां मज़ा है, वहाँ आए रहेंगे कल को फिर कोई मिल गया तो फिर उसकी तरफ बढ़ने का प्रयास रहेगा इनका अर इनको मालूम है कि आप तो कभी इनको ऐसा है कि छोड़ने वाले नहीं हो इसलिए भी क्या है ना, ये समझ नहीं पा रहे हैं जब तक आप अपने आपको ऐसा है मजबूत नहीं वनाएंगे और पूरी तरह से ऐसा है कि जो करना है, करे, जहां जाना है, जाये विल्कुल एंसे मतलब ही नहीं रखेंगे, इनकी तरफ ध्यानी नहीं देंगे, तभी ये इंसान आपके पीछे भागेंगे, आप फुट देखेंगे कि बदलाव कैसे आ रहा है, आज जो आपसे दूर भाग रहा है, आपको इग्नॉर कर रहा है, कल खो आपके पीछे भागे बढ़ आपके लव्यू